सम्विधान जागरूक्ता विचार गोष्ठी का हुआ आयोजन मुख्य अतिथी और अन्य वक्ताओं ने अपने अपने विचार रखते हुए डॉक्तर भीमराव रामजी अंबेडकर की नीतियों को जन जन तक पहुचाने के लिए लोगों को किया प्रेरे प्राप्त जानकारी के अनुसार जनपत बिजनौर के नूरपुर में एक बैंकट हॉल में सम्विधान जागरूक्ता विचार गोष्ठी का आयोजन किया गया इस जागरूक्ता विचार गोष्ठी में भीमराव रामजी अंबेडकर की नीतियों को देश के हर नागरिक तक पहुचाने का संकल्क लिया इस अफसर पर मुख्य अतिथी के रूप में आये उर्व न्याइधीश मनोज कुमार ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि इस कार्यक्रम का उद्देश सम्विधान को बचाना और लोगों को उनके अधिकार के बारे में जागरूक करना है जिससे जनता भारत के सम्विधान को समझे और सोच समज़कर अपने मत का प्रयोग करे वोट देने के बावत जिससे की सरकारे बनती है मैं कोईसी भी पार्टी से अभी नहीं हूँ समिधान की जो मुल भावना है उसको भारत में स्थापित करना